नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, एक्सप्रेसवे पर बाइक चलाने वाले को बीस हज़ार तक का चालान जो है सो किया जा रहा है। तो दोस्तों, हम ये जानेंगे कि ये कहाँ की बात है और कौन सी हाईवे पे जो है सो बाइक चलाने पे बीस हज़ार का चालान किया जाता है। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पे दो पहिया और तीन पहिया वाहनों का बीस हज़ार रुपये का चालान किया जा रहा है। ये दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे हैं जिन पे दो पहिए और तीन पहिए वाहनों का प्रवेश जो है सो निषेध है। बढ़ते हुए हादसों को देखते हुए अब पुलिस ने एक्सप्रेसवे पर चालान करना शुरू किया। अब तक 2500 से ज़्यादा चालान किए जा चुके हैं। नई दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर सोमवार से ही गाजियाबाद पुलिस ने सख्ती बरतनी शुरू कर दी। एक्सप्रेसवे पर दो पहिया, तीन पहिया या फिर किसी भी तरह का कार्ट ले जाने पर पाबंदी पाबंदी की बात कर पुलिस ने दो पहिया चालकों के बीस बीस हज़ार के चालान भी काट दिए। इन चालानों की संख्या 2500 से भी ज़्यादा रही। पुलिस की ये कार्रवाई खबरों को सुर्खियाँ बन गई हैं। इस बात को लेकर लोगों ने विरोध भी किया, लेकिन लोगों का कहना था कि एक्सप्रेसवे पर टू व्हीलर क्यों नहीं चल सकते, जबकि यहाँ गाड़ियाँ चलाने की मिनिमम स्पीड के नियमों को वो फॉलो कर रहे हैं। उन्होंने भी रोड टैक्स जमा करवाया है और वे कहीं भी अपनी गाड़ी चलाने के हकदार हैं। वहीं दूसरी तरफ पुलिस का कहना था कि एक्सप्रेसवे पर तेज़ रफ्तार गाड़ियों के चलने और सर्दियों में कोहरे के चलते दो पहियों वाहनों की दुर्घटनाओं के मामले बढ़ गए हैं, जिसके चलते ये सख्ती बढ़ती जा रही है। आइए जानते हैं इसको लेकर क्या है नियम और क्या पुलिस किसी का बीस हज़ार का चालान भी काट सकती है, क्या है चालान काटने के नियम और क्या मोटर व्हीकल एक्ट में इसे ऐसे किसी चालान का प्रावधान है। वैसे तो रोड टैक्स का कोई भुगतान गाड़ी के खरीदते समय आप करते हैं और ये उस समय तक वैलिड होता है जब तक आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड है। इसके साथ ही आप अपने निजी वाहन को कहीं भी चलाने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन इसमें से एक पेंच है। एक्सप्रेसवे जैसे हाईवे बनाने के दौरान इनको कुछ तरह इस तरह से डिज़ाइन किया जाता है कि वह इस पर हाई स्पीड यानी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ज़्यादा पर गाड़ियाँ चलाई जा सके। इस सड़क पर कुछ वाहन 100 किलोमीटर की रफ्तार से भी चलाए जा सकते हैं। ऐसे में दो पहिए वाहनों को खतरा हो सकता है, जिसके चलते इन सड़कों पर दो पहिया वाहन का प्रवेश निषेध किया जाता है। किसी भी इस तरह का नियम राज्य सरकार, स्थानीय प्रशासन या पुलिस परिस्थितियों व ज़रूरत के हिसाब से बना सकती हैं।
साथ ही प्रशासन नियमों को लागू करवाने के लिए उस पर जुर्माने का भी प्रावधान कर सकता है। ऐसा ही कुछ दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस वे पर भी है, हुआ है। हालाँकि यह चालान का जुर्माना कितने का हो सकता है, यह एक बहस का विषय बनता है। बीस हज़ार का चालान क्या सही है? दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे पर दो पहिए चालकों का बीस हज़ार का चालान काटा गया है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि बीस हज़ार का चालान किस अपराध के लिए काटा गया, क्योंकि मोटर व्हीकल एक्ट में बीस हज़ार के चालान का कोई प्रावधान नहीं है। ऐसे में इस सवाल का उठना लाजमी है, क्योंकि इसको दूसरे तरीके से देखना होगा। स्थानीय प्रशासन या जिला मजिस्ट्रेट किसी भी नियम को लागू करने के लिए जुर्माने की राशि को तय कर सकते हैं और ये राशि कितनी भी हो सकती है। जुर्माना या चालान के तौर पर वसूल गया पैसा सरकारी खजाने में जाता है और जिसका चालान हुआ है उनको रसीद भी दी जाती है। ऐसे में इसको चालान के तौर पर देखना गलत होगा। यह स्थानीय पुलिस व प्रशासन की ओर से नियमों को अनदेखी पर लगाया गया जुर्माना है। नियमों की अनदेखी पर यदि किसी पर जुर्माना लगाया गया है तो वो ऐसे ही हर हाल में सही है और माना जाता है। हालाँकि किसी भी व्यक्ति के पास ये हक है कि वे अपने पर लगे जुर्माने को लेकर न्यायपालिका यानी कोर्ट या जिला मजिस्ट्रेट के पास अपनी शिकायत दर्ज कर नियम या जुर्माने को चैलेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो है बहुत ही ज़्यादा की चालान काटी जा रही हैं और समस्या ये है कि अगर आप मेरठ दिल्ली एक्सप्रेसवे पर जो है सो अगर बाइक या दो पहिए या तीन पहिए चला रहे हैं तो आपका भी चालान कट सकता है। तो इससे सावधान रहे। और जैसा कि आप देख रहे हैं, चालान जो है सो काफ़ी वाहनों काफ़ी ज़ोरों से चल रहा है। तो अगर आप भी मेरठ दिल्ली एक्सप्रेस वे पे चल रहे हैं तो इन बातों को ध्यान में रखते हुए चलिएगा। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।